आनंद मोहन, प्रखंड विकास पदाधिकारी सकरा मुजफ्फरपुर।
शिक्षा में अक्सर अभिभावक का ऐसा कंप्लेन रहता है कि सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं हो तो सब अच्छा से सफाई दे देते हैं, लेकिन कई प्रतिनिधि से हम ऑफ वीडियो भी बात किए तो उनके माध्यम से कहा जाता है कि इसे ब्लॉक में साठ परसेंट घूस दिया जाता है, चालीस परसेंट घूस दिया जाता है। इसमें कितनी के प्रखंड में कई ऐसा रोड बने हैं, उस पर भी आपका गाड़ी चली होगी। चलने के बाद आपको क्या लगा है कि सही रोड खराब बना हुआ है कि सही बना हुआ है? ऐसा कई रोड का आप जाँच किए हैं, कितने रोड का जाँच? अभी हम आए हुए हैं सकरा प्रखंड में और आज ही नहीं लगभग पाँच दिन सात दिन और उनसे दौड़ रहे हैं। B.D.O साहब कोई अपना काम से हो या मीटिंग अरेंज कर रहे हो या किसी भी माध्यम से मिलने मिले नहीं। आज हम इनके आए हुए हैं जो कि इनका चैम्बर खुला हुआ है। कुछ ऐसा मुद्दों पर बात करने के लिए आए हैं जो हमारे सकरा प्रखंड में तो इतना भ्रष्टाचारी हो रही है, लेकिन पता नहीं इनके कानों तक खबर पहुंचती है कि नहीं पहुंचती है। इसी पर विशेष चर्चा करने के लिए इनके पास हम आए हैं। हालांकि संजोग से इनका चैम्बर खुला हमको मिला और एक रिक्वेस्ट भी किए हैं इनसे कि थोड़ा करके B.D.O साहब से हमको मिलवा दीजिए। तो ये लोग बोले हैं कि इसे लंच कर रहे हैं, लंच के बाद मिलेंगे। हालांकि मिलेंगे भी। आचरण काफ़ी इनका सकरा प्रखंड में अच्छा रहा है, ये सुनने को मिला है। हालांकि ये भी घुसखोरी टाइप का आदमी नहीं है, एक ईमानदार यहाँ के जो भी अधिकारी हैं, जो ये B.D.O साहब है। हालांकि हमको कानों तक जो भी खबर अभी तक मिली है इनकी ईमानदारी पर ही मिली है। अभी तक किसी भी प्रकार का इनके प्रति शिकायत ना हमारे पास तक आई है और नहीं आई है अभी तक, तो इस मुद्दा पर तो बातें नहीं करना है। लेकिन जो भी पर, प्रखंड में ऐसी ऐसी कई ऐसा काम हो रहा है जो नहीं हो रहा है और कई दलाल जो हमारे सकरा प्रखंड के अंदर बैठे हुए रहते हैं, उस खास मुद्दा पर इनसे बात करेंगे। इनका नाम हुआ आनंद मोहन, जो प्रखंड विकास पदाधिकारी हैं सकरा के। हम इनके गेट पर हैं, लंच कर रहे हैं, तो जाहिर सी बात है कि इस लंच के समय में नहीं जाना चाहिए जब तक आप हमारे वीडियो में मैं कहूँ सर
ठीक है, ठीक है, आप जो है अथी कर लीजिएगा, करिए, हम दस मिनट में आते हैं आपके पास।
इधर आ जाइए, इधर आ जाइए।
ठीक है, ठीक है, आप बैठाइए, हम आ रहे हैं। ठीक है।
तो हम मेरे साथ मतलब यहाँ के सकरा प्रखंड के B.D.O साहब हैं और जो भी चर्चा हम इनसे करेंगे एक साधारण तौर पे करेंगे। देखने में तो काफ़ी युवा लग रहे हैं, युवा विचार से काम हो रही है कि नहीं हो रही, इस पर विशेष चर्चा करेंगे। सबसे पहला मेरा सर आपसे सवाल है, जो शिक्षा और स्वास्थ्य हमारे बिहार में नहीं पूरे देश में या विश्व में माना जाता है सबसे बेस्ट शिक्षा और स्वास्थ्य। शिक्षा तो लोग करके स्वास्थ्य लाइन में जाते हैं, लेकिन ऐसे कई सारे मतलब हमारे प्रखंड में नर्सिंग होम हो, दवाखाना हो, अल्ट्रासाउंड हो, जांच केंद्र हो, ये गैर कानूनी ढंग से खुले हुए हैं। इस पर सर आपका क्या फोकस अभी तक रहा?
देखिए, जिला पदाधिकारी
सर थोड़ा परिचय पर।
आनंद मोहन, प्रखंड विकास पदाधिकारी सकरा मुजफ्फरपुर। जिला पदाधिकारी महोदय के आदेशानुसार अभी अल्ट्रासाउंड का विशेष अभियान चलाकर एक टीम गठित की गई थी डीएम सर के द्वारा। तो हम लोग सकरा में जो भी था उसको जो विधि सम, गैर तरीके से संचालित हैं अल्ट्रासाउंड, उसको सील किया गया है।
और नियमानुसार यदि कोई शिकायत आएगा तो एम वाई सी हैं जो पी एस सी के प्रभारी होते हैं, उनके द्वारा जांच कराकर अग्रतर कार्रवाई हम लोग करेंगे और डीएम साहब के संज्ञान में देंगे।
अभी तक कितने मतलब ऐसा है जो उसको आप सील किए, आपके मौजूदगी में सील हुआ?
पाँच पा, पाँच अल्ट्रासाउंड हम लोग परसों दो तीन दिन पहले सील किए हैं।
बताया जा रहा है कि कई ऐसा मतलब नर्सिंग होम भी है, दवाखाना है, उस पर क्या विचार है? उसका सूचना अभी तक आपके पास आया नहीं?
हमारे पास लिखित रूप से कोई सूचना नहीं आया है। यदि आएगा तो हम पीएचसी के प्रभारी जो हैं उनसे जांच करा के अग्रतर कार्रवाई के लिए निर्देशित करेंगे।
और दूसरा सवाल सर मेरा रहेगा शिक्षा पे। शिक्षा में अक्सर अभिभावक का ऐसा कंप्लेन रहता है कि सरकारी स्कूल में पढ़ाई नहीं होती है, इसमें आपकी सरकार की दिक्कत है या आपके शिक्षक का दिक्कत रहता है? हालांकि बीओ साहब से भी हम बात किए हैं, हमको सटीक उत्तर नहीं मिलने के बावजूद हम आपसे बात कर रहे हैं।
नहीं, अभी तो अब कॉमन इस पे तो हम नहीं कुछ बोल पाएंगे। अगर किसी विद्यालय में विशेष तौर पे कहीं समस्या है तो वहाँ का बताइए, तो वहाँ हम लोग जांच करा के उस पर कार्रवाई करेंगे। कॉमन तौर पे बोल रहे
सर आप भी सुनते होइएगा कि सरकारी स्कूल में ऐसे ऐसी दिक्कत का सामना करना पड़ता
हैं तो कहीं का संज्ञान में मामला आप लोग लाइए, उस पर हम लोग कार्रवाई करेंगे।
है। ऐसा कई वीडियो सर वायरल है हम हमारे सकरा प्रखंड में, वो अभी तक देखें आप नहीं देखें?
हम हम हमें नहीं मिल पाया है, यदि हमें मिलेगा तो हम प्रखंड शिक्षा पदाधिकारी के माध्यम से उसको जांच करा कर अग्रतर कार्रवाई कराएंगे।
और एक और सर समस्या है, थोड़ा ये कड़वा सवाल रहेगा आपके लिए। कई प्रतिनिधि जनप्रतिनिधि के पास भी हम गए हैं, रोड के मामले से हो, नाली के मामले से हो, ऐसे कुछ ऑन वीडियो तो सब अच्छा से सफाई दे देते हैं, लेकिन कई प्रतिनिधि से हम ऑफ वीडियो भी बात किए हैं तो उनके माध्यम से कहा जाता है कि इसे ब्लॉक में साठ परसेंट घूस दिया जाता है, चालीस परसेंट घूस दिया जाता है, इसमें कितनी सच्चाई है सर?
नहीं, ऐसा कोई बात नहीं है। और अब तो स्कीम जो है प्रखंड पंचायत राज पदाधिकारी देखते हैं, हमारे पास ऐसा कोई मामला संज्ञान में नहीं आया है। आएगा तो उस पर हम लोग जाँच कर अग्रतर कार्रवाई करेंगे।
रोड बनने के बाद जैसे हम आपके प्रखंड में अब विकास के क्षेत्र में हैं आप, आपके प्रखंड में कई ऐसा रोड बने हैं, उस पर भी आपका गाड़ी चली होगी, चलने के बाद आपको क्या लगा है कि सही रोड खराब बना हुआ है कि सही बना हुआ है? ऐसा कई रोड का आप जांच किए हैं, कितने रोड का जांच किए?
नहीं, ये तो देखिए, जहाँ भी समस्या आएगा, कंप्लेन आएगा, उसको हम लोग तकनीकी जो होते हैं जे टी ए उनसे जांच करा कर उस पर कार्रवाई करेंगे।
एक मनरेगा का सर काम हो रहा है तो वहाँ पे जे जेई साहब भी और क्या पीडी साहब होते हैं शायद, पी पीटीए, वो भी वहाँ पे मौजूद है, उनका फोटो एविडेंस भी है एक व्यक्ति के पास। वहाँ पे जेसीबी या हो या मतलब ट्रैक्टर से काम हो रही थी, वहाँ पे उनकी मौजूदगी में हो रहा था। क्या साफ तौर पर कह सकते हैं इस उनका भी परसेंटेज बना होगा इसलिए वहाँ पे खड़ा है और नहीं काम सही से नहीं करवा रहे हैं?
हमें ये मामला नहीं जानकारी में है। अगर कोई हमें लिखित रूप से आवेदन देंगे तो हम मनरेगा के कार्यक्रम पदाधिकारी से जांच करा कर अग्रतर कार्रवाई करने के लिए कहेंगे उन्हें।
अभी सर आप किस मुद्दा पर विशेष तौर पर अभी जो काम कर रहे हैं दो दिन चार दिन पाँच दिन से, किस मुद्दा पर विशेष तौर पर आप मतलब यहाँ पे बिजी न रह रहे हैं?
नहीं, पंचायत उपनिर्वाचन था, अभी जस्ट हम लोग आज काउंटिंग था, अभी जस्ट समाप्त हुआ है। पंचायत उपनिर्वाचन में हम लोग तो लगे हुए थे।
लगभग सर सात आठ दिन हम आए हैं आपके आपसे मिलने के लिए, लेकिन आपकी मौजूदगी यहाँ पे नहीं रहती है, ये क्या है?
नहीं नहीं, मौजूदगी रहती है, आप हमसे बात कर लेते, क्षेत्र में होंगे।
क्षेत्र में हो सकता है आप क्षेत्र में रहे होंगे, नहीं बात किए होंगे। सर इतना सारा समस्या हमारे प्रखंड में है सर, ये भी आप भी जानते हो, लेकिन इसको आप साफ कर दीजिए कि वाकई में मतलब ब्लॉक में किसी भी प्रकार का परसेंटेज खाने वाले अधिकारी बैठे हुए रहते हैं क्या?
मेरे हमको ऐसा संज्ञान में नहीं है, कोई किसी पे आरोप लिखित रूप से देते हैं तो उनका जांच किया जाएगा।
सर लिखित रूप से अगर दिया जाए तो उसको डायरेक्ट लोग इनकाउंटर टाइप का धमकी देने लगते हैं, नहीं तो बोलने लगते हैं कि सर तुम मतलब बहुत ज़्यादा नेतागिरी बनते हो। हालांकि आपके भी दिमाग में सर ऐसा कई सवाल आपको होगा जो आपके गांव में, यहाँ नहीं आपके गांव में भी सर ऐसा कई भ्रष्ट नेता भी आपके वार्ड में होगा, चाहे पंचायत में होगा, चाहे मतलब मान लीजिए जिला में होगा, वैसे यहाँ भी होगा। तो उस सबको सर सबक सिखाने के लिए आपका फर्स्ट बयान क्या रहेगा?
अरे भाई कोई देंगे कंप्लेन तब तो जांच होगा, फिर कार्रवाई होगा उस पर नियमानुसार, ठीक है। तो चमकी के प्रचार प्रसार में भी जाना है। धन्यवाद।
ठीक है, B.D.O साहब से बात की, हर मुद्दा पर बात करने का प्रयास किए, लेकिन अच्छा से सुचारू ढंग से मतलब इन्होंने बयान दिया। और फिर नेक्स्ट टाइम कोई भी ऐसी समस्या होगा जो उनको इनके माध्यम से कहा जाता है, एक आवेदन इनके चेंबर में रखिए, अगर ये मौजूद नहीं है तो इनका जो भी मतलब पीओ पीए होगा उनसे रखिए और यहाँ पे आप आवेदन दीजिए। आवेदन के बाद अगर कार्रवाई नहीं होती है तो फिर से आप हमको बोलिए, हम सर से बात करने का प्रयास करेंगे आखिर क्यों नहीं हुआ। वीडियो में बनने के लिए तहे दिल से शुक्रिया। जब तक के लिए जय हिंद।